साथियों तो SSC MTS 2024 के एग्जामिनेशन 30 सितंबर से स्टार्ट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो एग्ज़ाम में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे, क्या कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन रहेगा, एंट्री का टाइम क्या रहेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बाद में आप देखते हैं उन्हें एंट्री नहीं मिल पाती। कहीं कहीं सेंटर पर बहुत ही पहले एंट्री स्टार्ट हो जाती है, कहीं पर थोड़ा टाइम पहले ही वो गेट बंद कर देते हैं। तो क्या कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है और क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे, क्या गलती आपको नहीं करनी है, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और फ्रेंड्स अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रिटर्न एग्जामिनेशन का रिव्यू आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के बारे में कि आपको डॉक्यूमेंट क्या लेके जाना होगा। देखिए, वैसे डॉक्यूमेंट का इंस्ट्रक्शन तो आपके एडमिट कार्ड में दिया गया है, किंतु जो जरूरी है एडमिट कार्ड में तो बहुत सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आपके लिए क्या कुछ इंपॉर्टेंट है वो आज के इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट में लेके जाना होगा आपका एडमिट कार्ड, उसके बाद आपको दो फोटो, उसके बाद आधार कार्ड। तो ये तीन चीज़ें मेनली लगती है आपके एग्जाम में एंट्री के टाइम। क्या क्या लगेगा? एडमिट कार्ड, उसके बाद आधार कार्ड और फोटो। देखिए, एडमिट कार्ड जो आपको लेके जाना होगा कलर में प्रिंट करा के आपको एडमिट कार्ड लेके जाना होगा। उसके बाद आपको दो फोटो लेके जाना होगा। एडमिट कार्ड आपको पता चल गया कि कलर में लेके जाना होगा। अगर कलर नहीं ले जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होता है, किंतु वहाँ पर कलर में ले जाएंगे तो बेहतर होगा। उसके बाद आपको ले जाना होगा दो फोटोग्राफ। तो दो फोटो आप कोई भी ले जा सकते हैं, किंतु जिस तरीके का फोटो आपने फॉर्म फिलिंग के टाइम लगाया था, जो भी आपके एडमिट कार्ड में दिया गया है, अगर उसी तरीके से आप न्यू फोटो निकलवाएंगे तो उन्हें फेस मैचिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद आपको ले जाना होगा एक photo ID proof. Photo ID proof में सिंपल सा आपको आधार कार्ड लेके जाना होगा। आधार कार्ड लगभग सभी लोगों के पास होता है और आपको ये एक चीज़ ध्यान देनी होगी कि आपका आधार कार्ड में जो भी नेम, जैसे आपका जो फोटो आईडी ले जाएंगे, आधार कार्ड अगर आप ले जाएंगे तो उसका नेम और डेट ऑफ बर्थ आपके एडमिट कार्ड से मैच होना चाहिए। अगर कुछ भी गलत है, क्योंकि वो आपके एडमिट कार्ड और आधार कार्ड दोनों में मैच करके ही आपको एंट्री देते हैं। तो आप जो भी फोटो आईडी ले जाएं, अगर आपके आधार में कुछ मिस्टेक है, केवल नाम और डेट ऑफ बर्थ और फादर्स नेम, यही तीन चीज़ें देखी जाती है। अगर आपके आधार कार्ड में वो कुछ मिस्टेक है, आपके एडमिट कार्ड में दूसरा आ गया है, तो आप दूसरा फोटो आईडी ले जा सकते हैं। जैसे डीएल है, ड्राइवर लाइसेंस, तो वो ले जा सकते हैं, पासपोर्ट है तो वो ले जा सकते हैं, पैन कार्ड है तो वो ले जा सकते हैं। अर्थात आधार कार्ड के स्थान पर आप दूसरा भी ले जा सकते हैं फोटो आईडी प्रूफ के तौर में, किंतु आपका डिटेल्स सही होना चाहिए। जो डिटेल आपके एडमिट कार्ड में है वही डिटेल आपके फोटो आईडी प्रूफ में होना चाहिए। उसके बाद आप चाहे तो पानी का बोतल भी ले जा सकते हैं। तो सिंपल सा एडमिट कार्ड ले जाएंगे, आधार कार्ड ले जाएंगे जिसमें डिटेल सही होगा। उसके बाद आप ले जाएंगे फोटो। बाकी देखिए, अगर आपका कुछ मिस्टेक है तो आप अपना टेंथ का सर्टिफिकेट भी ले जा सकते हैं। अगर आपका टेंथ का सर्टिफिकेट आपके एडमिट कार्ड से सब कुछ मैच है तो वो भी ले जा सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के बारे में कि क्या आपको नहीं ले जाना होगा। देखिए, सबसे पहले आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ, ये सब कुछ नहीं ले जाना होगा।
उसके बाद आपको जो है यहाँ पर इन्होंने बताया है कि आप कोई भी लॉकेट या फिर ऐसा कुछ पहन के नहीं जा सकते। देखिए अगर आप ये सब कुछ ले जाते हैं, अगर आप मोबाइल फ़ोन ये सब कुछ ले जाते हैं तो वहाँ पर जमा करने की व्यवस्था होती है, आप वहाँ पर जमा कर सकते हैं। उसके बाद अब यहाँ पर हम बात करते हैं एंट्री टाइम के बारे में कि एंट्री टाइम क्या रहेगा। First shift, second shift and third shift वालों का एंट्री टाइम क्या रहेगा, क्योंकि एंट्री टाइम बहुत सारे लोगों के एडमिट कार्ड में नहीं दिया होता। देखिए अगर आपके फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम है तो आपके एडमिट कार्ड में आपके एग्जाम का टाइम दिया होगा और किसी किसी के एडमिट कार्ड अर्थात किसी रीजन में देता है, किसी रीजन में नहीं देता। तो यहाँ पर देखिए रिपोर्टिंग टाइम अगर आपका फर्स्ट शिफ्ट में है तो सात पैंतालीस से आपकी एंट्री स्टार्ट हो जाएगी। और आप ये ध्यान देना, इससे आधे घंटे पहले, जैसे अगर 9 बजे का आपका एग्जामिनेशन का टाइम दिया है तो साढ़े आठ बजे के बाद किसी को एंट्री नहीं मिलेगी। तो आप ये चीज़ें, ये टाइम में आपको ध्यान रखना है कि जिस भी टाइम आपका एग्जाम स्टार्ट होगा उसे आधे घंटे पहले ही आपको एंट्री रोक दी जाएगी, एंट्री नहीं दी जाएगी। तो जो भी आपका एग्जाम का टाइम है उससे डेढ़ घंटे पहले ही आपको एग्जाम सेंटर में पहुंच जाना है। नौ बजे का टाइम है तो आप साढ़े सात बजे अपने एग्जाम सेंटर में पहुंच जाइए।
और अब हम बात करते हैं इसके सेकंड शिफ्ट के एंट्री टाइम के बारे में। तो देखिए सेकंड शिफ्ट का जो एग्ज़ाम का समय है वो 12:30 से लेकर 2 पीएम तक है। तो साढ़े बारह बजे से लेकर 2 बजे आपके एग्ज़ाम का समय है और आपको इस समय से डेढ़ घंटे पहले ही वहाँ पर जाना होगा। अर्थात आपकी जो एंट्री स्टार्ट हो जाएगी वो 11 बजे ही स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको 11 बजे ही जाना होगा अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर। ग्यारह साढ़े ग्यारह तक आपकी एंट्री स्टार्ट हो जाएगी। तो आप लोग जो भी आपके एग्ज़ाम का समय है उसे डेढ़ घंटे पहले ही आपको सेंटर पर पहुंच जाना है, आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी है। और इससे आधे घंटे पहले अर्थात 12 बजे आपका गेट बंद हो जाएगा। 12 बजे के बाद किसी को एंट्री नहीं लिया जाएगा। अगर आप एक मिनट भी डिले होते हैं, एक मिनट भी अगर आप लेट होते हैं तो आपको प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा, आपकी एंट्री नहीं हो पाएगी। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल समय से जाइए। जो भी आपके एग्ज़ाम का समय है, आपके एडमिट कार्ड में भी रिपोर्टिंग टाइम दिया होगा, तो एडमिट कार्ड में भी आप अपना देख लीजिएगा कि आपका क्या रिपोर्टिंग टाइम है। तो चलिए आप अपने समय से जाइए, अपने एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर करिएगा। बाकी आपका एग्ज़ाम कब है आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।